की सभा और आज की सभा में कल हमने मटेरियल चैप्टर स्टार्ट किया था आपके साथ और मटेरियल चैप्टर में पॉइंट नंबर वन लिख लिया था ऑब्जेक्टिव कि क्या क्या ऑब्जेक्टिव है। फिर CONCEPT नंबर वन में लिखा था हमने how to decide best purchase policy कि हमको परचेज अगर सामान करना हो तो कितना सामान परचेज करें, बेस्ट परचेज पॉलिसी क्या होने वाली है। तीन फैक्टर उसके अंदर थे। पहला था परचेज प्राइस का फैक्टर कि सामान से आप दुकान जब मार्केट से सामान लाओगे तो यहाँ पे दो केस बनेंगे, या तो डिस्काउंट मिलेगा या तो डिस्काउंट नहीं मिलेगा। दूसरा था ट्रक में डाल के लाओगे तो आने जाने का खर्चा लगेगा, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट मतलब orderingcost लगेगी, transportation, selection, supplier, delivery, loading, unloading के खर्चे लगेंगे। फिर उसको यहाँ पे स्टोर डिपार्टमेंट में स्टोर करोगे तो यहाँ स्टोरेज कॉस्ट आपकी अलग से लगेगी। फिर हमने लिखा था every business wants to minimise, सभी बिजनेस मिनिमाइज करना चाहते हैं, परचेज भी सस्ता से सस्ता हो, आने जाने का खर्चा भी कम से कम लगे पूरे साल में, और उस सामान को स्टोरेज में रखने का खर्चा भी, संभालने का खर्चा भी कम से कम लगे। इसी को हम टोटल inventorycost के नाम से जानते हैं। तो सभी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन अपनी टोटल inventorycost पर एनम को कम से कम करना चाहते हैं। इसके लिए हमने बोला भैया ये कम कब होंगी, परचेज कम कब होगी, जब डिस्काउंट मिलेगा। ऑर्डर कॉस्ट आने जाने का खर्चा, आने जाने का खर्चा कब कम होगा, जब मार्केट में कम चक्कर लगाओगे, मार्केट से सामान दो चार बार में ही जाके ले आओगे। रखने का खर्चा कब कम होगा, स्टोरेज कॉस्ट, जब आप सामान को स्टोर कम करोगे, आपका स्टोरेज स्पेस, वहां का सिक्योरिटी गार्ड का पैसा, वहां के रखने का बिजली का बिल, स्पेस का स्पेस का जो रेंट है वो वो सारे सौदक, वो सारे सिस्टम कम होंगे तब जाके अपनी बात बनेगी। हमने दो ही पे मुद्दा तक कल दो ही पे बात की थी, ऑर्डर कॉस्ट को कम कैसे करें और carringcost को कम कैसे करें। कल हमने इतनी ही बात यहाँ पे करी थी, ठीक है। तो कंक्लूजन क्या था कल वाली बात का, देखो कंक्लूजन ये था कि अगर आपको, अगर आपको ऑर्डर कॉस्ट कम करनी है, ऑर्डर कॉस्ट आने जाने का खर्चा कम करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, <clears throat> एक बार में ऑर्डर साइज जो आपका है, एक बार में बड़ा सामान लेके आओ, ज्यादा सामान लेके आओ, तो नंबर ऑफ ऑर्डर क्या होंगे आपके मार्केट के चक्कर आपके कम लगेंगे पूरी साल में, इसलिए आपकी ऑर्डर कॉस्ट भी क्या आएगी, कम आएगी। कंक्लूजन नंबर वन ये ध्यान रखना है। दूसरा कंक्लूजन था, इफ ऑर्डर साइज स्मॉल रखोगे आप, थोड़ा थोड़ा सामान मार्केट से जाके लेके आओगे, जैसे मान लीजिए मैंने बोला आपके घर पे सौ किलो आटा यूज होता है पूरे साल में, अगर आप एक एक किलो आटे के ही चक्कर लगाओगे तो सौ चक्कर लगाने पड़ेंगे तुमको, अगर आप दो दो किलो आटा ले आओगे तो पचास चक्कर में ही आ जाएगा। तो हमने बोला अगर तुम स्मॉल रखोगे, मतलब एक किलो ही आटा लेके आओगे तो तुमको सौ चक्कर लगाने पड़ेंगे, मतलब नंबर ऑफ ऑर्डर क्या बनेंगे, ज्यादा बनेंगे, तो ऑर्डर कॉस्ट भी क्या होएगी, ज्यादा होएगी। लेकिन दूसरा कंक्लूजन हमने लास्ट में यहां पे लिखा था।
carringcost के बारे में। carringcost का कंक्लूजन ये लिखा था कि अगर तुम सामान ज्यादा लेके आओगे, ऑर्डर साइज आपका बिग होगा, तो स्टोरेज में अगर मान लीजिए सामान मार्केट से ज्यादा लेके आओगे तो स्टोरेज स्पेस भी तो बड़ा चाहिएगा, तो स्टोरेज स्पेस बड़ा चाहिएगा तो आपका क्या करना पड़ेगा, एवरेज स्टॉक भी ज्यादा रहेगा आपके पास, स्टोरेज ज्यादा रहेगा। यहाँ पे सामान ज्यादा लाओगे तो सीधी सी बात है स्टॉक का वॉल्यूम भी आपके पास हमेशा ज्यादा ही रहेगा, तो रखने का खर्चा भी क्या आएगा, ज्यादा आएगा। carringcost पर एनम क्या होएगी, ज्यादा। लेकिन अगर स्मॉल रखोगे साइज, ऑर्डर साइज को स्मॉल रखोगे तो स्टॉक भी कम रहेगा फिर आपके पास, और स्टॉक अगर कम रहेगा तो रखने का खर्चा भी कम आएगा। यहां तक हमने कल बात कर ली थी। अब मैंने बोला यार अपन धर्म संकट में, अगर carringcost के हिसाब से चलें तो ये कम कब होगी, जब ऑर्डर साइज क्या हो, स्मॉल। अगर ये कम करनी है, रखने का खर्चा कम करना है तो ऑर्डर साइज रहनी चाहिए स्मॉल। लेकिन, लेकिन अगर ऑर्डर कॉस्ट कम करनी है, देखो ऑर्डर कॉस्ट कम करनी है तो ये बिग, तब जाके कम होगी। तो हमने बोला यार हम ऑर्डर साइज बिग रखें कि स्मॉल रखें, वो नहीं होता क्या? आपने कल मैंने बताया था आपको कि आप भी कई बार ऐसे सिचुएशन में होते हो, आप खड़े हैं यहाँ पे, एक जना आपको इधर खींच रहा है, एक जगह इधर खींच रहा है, आप कौन से की साइड जाएँ, इसकी साइड जाएँगे तो ये रूट जाएगा, इसकी साइड जाएँ तो ये रूट जाएगा, तो आप दोनों के बीच में खड़े हो जाओ, ना तो बिग ना तो स्मॉल। तो आज की चर्चा यही है, what should be order size. ठीक है, तो लिखना शुरू करिए आज की कहानी को। कंक्लूजन यहाँ पे लिख दिया था हमने, कंक्लूजन के बाद आप लिखिए यहाँ पे नाउ लिखिएगा आज की कहानी यहाँ से। Now we have to decide, we have to decide what should be order size. Now we have to decide order size. लिखना है इसके अंदर।
the quantity at which at which ऐसे लिखना जैसे मैं लिख रहा हूं, annual order cost equal to annual carrying cost. एक फॉर्मूला बनाऊंगा मैं, एट विच हम चाहते हैं जहां पे एनुअल आने जाने का खर्चा भी और रखने का खर्चा दोनों एक दूसरे के जहां बराबर हो जाए ना, उस पॉइंट पे हमको क्या करना चाहिए, अपना ऑर्डर साइज ऑर्डर करना चाहिए। फिर हमने बोला भाई ये कैसे निकलेगा और ये कैसे निकलेगा। एनुअल <clears throat> ऑर्डर कॉस्ट जो निकलेगी वो निकलेगी annual requirement divide by order size multiply by order cost per order equal to carrying cost कैसे निकलेगी, order size divide by two multiply by carrying cost per unit per annum. इस इक्वेशन को सोल्व कर लेंगे, इस इक्वेशन को सोल्व कर लेंगे। इसको ए से डिनोट कर देता हूं, इसको ऑर्डर साइज से डिनोट कर देता हूं और इसको ओ से डिनोट कर देता हूं। इधर आ जाएगा ऑर्डर साइज डिवाइड बाई दो मल्टीप्लाई बाई सी। तो जनाब इसको इक्वेशन को जब सोल्व करेंगे आप तो ये बनेगा ए मल्टीप्लाई, यहाँ गुणा में है तो भाग में आ जाएगा, भाग में तो गुणा में दो multiply A multiply O divide by order size equal to equal to order size multiply by C. अब दो multiply A multiply O divide by C equal to order size का स्क्वायर। अगर आप स्क्वायर हटाएंगे तो दो multiply A multiply O divide by C का root equal to order size.
एक फॉर्मूला बन गया भाई। ये फॉर्मूला समझ में नहीं आया हो तो कोई बात नहीं, बस आपको कॉपी में नोट डाउन करना है। This is the note the part of our syllabus. ये फॉर्मूला कैसे बना ये एग्जाम में कभी नहीं आता है, आपको सिर्फ ये फॉर्मूला याद रखना है, two A O divide by C. बना कैसे है ये मैंने आपको लिखवा दिया है। ये मैथमेटिकल एक इक्वेशन बनी है, ठीक है ना, कि जहाँ पे ऑर्डर कॉस्ट आने जाने का खर्चा और जहाँ पे रखने का खर्चा दोनों एक दूसरे के बराबर होते हैं, वही ऑर्डर साइज हमको ऑर्डर करनी चाहिए। तो ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है, ये लास्ट वाला फॉर्मूला ध्यान रखना है बस। कॉपी में जरूर लिख लीजिएगा, कभी एग्जाम में ये जैसे अपना टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ में नहीं होता था क्या, पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस थ्योरम को प्रूव करना, वैसे ही यहाँ पे एक थ्योरम है, एक कंसेप्ट है, उसको हमने प्रूव किया है। तो ये प्रूव करना कभी एग्जाम में आता नहीं है, बस पता होना चाहिए यह आया कैसे है, थोड़ी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, इसलिए मैंने आपको ये लिखवा दिया है। चलिए जनाब, इसी के नीचे लिखेंगे नोट। नोट लिखना, the quantity at which annual <clears throat> at which annual order cost and carrying cost both are equal, then that quantity is known as economic order quantity, जिसको हम EOQ के नाम से जानेंगे। The quantity at which annual order cost and carrying cost both are equal, एक दूसरे के बराबर हों, उसी क्वांटिटी को हम क्या बोलेंगे, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। एक लाइन हिंदी में लिख लेना, हिंदी में लिख लेना, हमें एक बार में मार्केट से जाकर उतनी क्वांटिटी खरीदनी चाहिए, उतनी क्वांटिटी खरीदनी चाहिए ताकि हमारा आने जाने का खर्चा जिसको हम ऑर्डर कॉस्ट बोलते हैं और सामान को रखने का खर्चा दोनों कम से कम आए। यहां तक लिखिए एक बार। हाँ जी, तो इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी लिख रहे थे। देखो, तो हमने बोला भैया हिंदी की में एक बात लिखी हमने कि हमको मार्केट से जाके उतनी क्वांटिटी परचेज करनी चाहिए ताकि हमारे आने जाने का खर्चा जिसको हम ऑर्डर कॉस्ट बोलते हैं और सामान को रखने का खर्चा जिसको हम carringcost बोलते हैं, दोनों, दोनों कम से कम आए, मतलब एक दूसरे के बराबर हो जाएं। अब मैं छोटी-छोटी बातें आपसे पूछूंगा, आप लोगों को जवाब देना है, ठीक है, आप लोगों को जवाब देना है।
ओके, लिख लिया यहाँ तक सभी बच्चों ने? देखिएगा एक छोटा सा नोट और लिखिएगा, छोटा सा नोट क्या है, एक एग्जाम्पल ही लिख लीजिएगा बस, एक लास्ट में एक एग्जाम्पल लिखिएगा। एग्जाम्पल लिखिएगा, एग्जाम्पल के अंदर लिखिए, लिखिए annual requirement of raw material equal to दस हजार किलो सामान मेरी कंपनी को चाहिए, ठीक है, दस हजार किलो सामान मेरी कंपनी को चाहिए। फिर मैंने आपको बताया ऑर्डर कॉस्ट पर ऑर्डर, एक बार आने जाने का खर्चा लगता है रुपीज पचास। फिर मैंने बताया carringcost per unit per annum, वो बताया मैंने आठ परसेंट ऑफ परचेज प्राइस। फिर मैंने आपको बताया purchase price equal to, purchase price per unit equal to rupees दो। मैंने आपको बोला कैलकुलेट करिए EOQ और दूसरा कैलकुलेट करिए total inventorycost per annum. ये एक एग्जाम्पल लिखेंगे सभी बच्चे। यहां से आपका एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है वो स्टार्ट हो जाते हैं। जो ऊपर कंसेप्ट पढ़ा है हमने उसी के एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट यहां से शुरू हो जाता है। आइए जनाब इसका लिखिए मका मेरे साथ में सॉल्यूशन। सॉल्यूशन सॉल्यूशन देखिएगा। सबसे पहले आपके दिमाग में एक पिक्चर क्रिएट करिए कि हमारी एक कंपनी है। देखो मैं थोड़ा सा आपको लिख, लिख के समझा देता हूं। ये हमारी एक कंपनी है, ठीक है, एक हमारी ये कंपनी है, ये है हमारी कंपनी। आप भी बना लेना कॉपी के अंदर, ठीक है। ये है मार्केट, मार्केट, मार्केट से हमको सामान लेके आना है। तो मैं कुछ जानकारियां आपको दे रहा हूं। जानकारियां क्या क्या दे रहा हूं? हमारी कंपनी की मैंने बोला ए, ए इक्वल टू होता है पूरे साल में आपको कितना रॉ मटेरियल चाहिए। एनुअल कंजप्शन पूरे साल में हमको दस हजार किलो रॉ मटेरियल चाहिए। ओ क्या होता है? ओ होता है ऑर्डर कॉस्ट पर ऑर्डर। एक बार जब तुम आओगे जाओगे, कॉपी में डायग्राम बना ही लेना आप लोग, ठीक है। मैंने बोला भैया तुम एक बार आओगे जाओगे तो तुमको एक ट्रक चाहिएगा और उसमें लगेगा तुम्हारा ट्रांसपोर्ट का खर्चा। ट्रक वाला हमसे कितने रुपए लेगा एक बार के? पचास रुपए लेगा हमसे एक बार के। ओके सर। मार्केट में जो बैठा हुआ आदमी है वो हमसे परचेज प्राइस कितना लेगा? तो देखो क्वेश्चन वाले ने ही बताया हुआ है, मार्केट से जब तुम सामान खरीदोगे तो तुमको परचेज प्राइस देना पड़ेगा। कॉपी में लिख लेना ये, परचेज एट द रेट दो रुपये पर यूनिट। फिर जब तुम यहाँ पे सामान को स्टोर करोगे तो स्टोर एक्सपेंस भी लगेंगे तुम्हारे इस सामान को स्टोर करने के। स्टोर करने के खर्चे लगेंगे एट द रेट आठ परसेंट ऑफ परचेज प्राइस। जितने का सामान होगा उसका आठ परसेंट, दैट इज दो रुपये का आठ परसेंट कैलकुलेटर होगा आपके पास में। दो रुपये का आठ परसेंट होता है पॉइंट वन सोलह रुपये पर यूनिट पर एनम। पहले डायग्राम बनाइए सभी बच्चे, फिर सॉल्यूशन स्टार्ट करेंगे। पहले सिचुएशन समझनी है। हमारी कंपनी है, हमारी कंपनी को दस हज़ार किलो सामान चाहिए पूरे साल में। रखने का खर्चा आता है पॉइंट सोलह रुपये पर यूनिट पर एनम, ट्रक वाले का किराया भाड़ा है पचास रुपये, परचेज प्राइस है दो रुपये। हम ये डिसाइड करना चाहते हैं बच्चों कि एक बार में कितना सामान लेके आए, उसी का नाम है EOQ। एक बार में मार्केट से कितना सामान लेके आए, कितना सामान लेके आए कि अब दस का दस हजार क्या एक ही चक्कर में ले आए, क्या एक ही बार ट्रक में डाल के ले आए दस के दस, या फिर पांच पांच हजार के दो चक्कर मारे पूरे साल में, या फिर एक एक हजार के दस चक्कर मारे पूरे साल में। तो हमको ये डिसाइड करना है कि मार्केट में हमको कितने चक्कर में ये सामान लाना चाहिए, कितने चक्कर मारे। दस दस हजार डाल के लाएंगे तो एक ही चक्कर लगेगा, पांच हजार लाएंगे तो दो चक्कर लगेगा, दस हजार एक एक हजार के किलो के लाएंगे तो दस चक्कर लगेंगे। तो हमको ये डिसाइड करना है कि कितने चक्कर हमको लगाने चाहिए। तो उसके लिए हमने एक फॉर्मूला अभी अभी ड्राइव किया था, अभी अभी एक फॉर्मूला था, तो ये वाला फॉर्मूला हमको बोलता है कि ऑर्डर साइज आपका ये होना चाहिए।
ऑर्डर साइज तो क्यों होना चाहिए, एक बार बात करते हैं। तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं EOQ। लिखिएगा बच्चों EOQ, EOQ equal to two multiply A multiply O divide by C का रूट, ठीक है। दो फॉर्मूले में ही है। ए आपका है दस हज़ार किलो सामान लेके आना है, दस हज़ार किलो सामान लेके आना है। एक बार का खर्चा लगता है पचास रुपये, रखने का खर्चा लगता है पॉइंट सोलह, इसका कर दीजिए रूट। आपके पास एक आंसर आया होगा। कैलकुलेटर से सभी बच्चे कैलकुलेट करके मुझे आंसर बताइए। बोलो जी बोलो, कैलकुलेटर होगा सभी के पास, कितना आंसर आया? इस फॉर्मूले को सोल्व करिए। सर आंसर आया है दो हज़ार पाँच सौ किलो, किलो के अंदर आंसर आएगा, ध्यान रखना ये दो हज़ार पाँच सौ किलो अपना आंसर आया है। इसका मतलब क्या है? दो हज़ार पाँच सौ किलो का मतलब है, हिंदी में लिख लेना, हिंदी में लिख लेना, दो हज़ार पाँच सौ किलो का मतलब लिख लेना, हमें एक बार में मार्केट से दो हज़ार पाँच सौ किलो सामान लाना चाहिए। हमें एक बार में मार्केट से जाके दो हज़ार पाँच सौ किलो सामान लाना चाहिए। इसी का नाम होता है ऑर्डर साइज और इसी का नाम होता है EOQ। ऑर्डर साइज हमारा क्या होना चाहिए? EOQ होना चाहिए, economicorderquantity. अगर हम पच्चीस सौ, पच्चीस सौ किलो का सामान एक बार में जाएंगे, ट्रक में पच्चीस सौ किलो सामान रखेंगे, वापस अपनी फैक्ट्री में आ जाएंगे, तो हमारे पूरे साल में आने जाने के खर्चे भी कम होंगे, उसको रखने का खर्चा भी कम से कम होगा। ओके सर, यहां तक बात समझ में आती सबको? Order size equal to EOQ। चलो जनाब, पहले का आंसर हमने दे दिया है, EOQ पूछा था। दूसरे का आंसर एग्जाम वाले ने पूछा है टोटल inventorycost बताइए। इसी के नीचे लिखेंगे total inventorycost per annum. Total inventorycost का मतलब है पूरे साल में खरीदने का खर्चा प्लस लाने का खर्चा प्लस उसको स्टोर करने का खर्चा, तीनों का जोड़ लगा दो, उसी का नाम होता है inventorycost. तो यहां पे लिखेंगे पहला एनुअल परचेज कॉस्ट, सामान को परचेज करने का कितना लगेगा? तो दस हजार किलो सामान है, एक किलो सामान दो रुपए का मिलेगा, तो इस प्रकार से बीस हजार रुपए का तो सामान हमारा पूरे साल में खर्च हो जाएगा खरीदने में। दूसरा annual order cost, annual order cost. अब मैं आपसे जानना चाहता हूं भक्तों, क्या आप इस डायग्राम को देख के बता सकते हो क्या कि पूरे साल में कितने चक्कर लगेंगे? अगर ढाई सौ, ढाई सौ, अ, दो हज़ार पाँच सौ, दो हज़ार पाँच सौ के चक्कर लगाऊं मैं, तो पूरे साल में मुझे कितनी बार सामान लाना पड़ेगा? क्या मुझे कोई आप में से नंबर ऑफ ऑर्डर बता सकता है कितने चक्कर मारने पड़ेंगे मार्केट के मुझे? सर चार चक्कर मारने पड़ेंगे हमें मार्केट के, क्योंकि पूरे साल में दस हजार किलो सामान लेके आना है, तो ढाई ढाई हजार के चार चक्कर मार देंगे ना मार्केट के, तो पूरा सामान आ जाएगा। एक चक्कर में ट्रक वाला कितने रुपए ले लेता है? पचास रुपए ले लेता है। तो बताइए सारे साल का आने जाने का ट्रक का किराया कितने रुपए हो गया है? तो मैं इसी कैलकुलेशन को देखो, इसी कैलकुलेशन को एक साथ कैसे लिख दूंगा, इसी कैलकुलेशन को एक साथ ऐसे लिख दूंगा, दस हजार किलो सामान मुझे पूरे साल में लाना है, एक बार में लाऊंगा दो हजार पांच सौ किलो, ठीक है, तो चार चक्कर आ जाएंगे। दस हजार को ढाई से डिवाइड करोगे तो चार नंबर ऑफ ऑर्डर आ जाएंगे। एक नंबर ऑर्डर ऑफ एक नंबर एक, एक ऑर्डर का लगता है पचास रुपए, तो क्या डायरेक्टली मेरे पास आंसर आ जाएगा क्या? बोलो हाँ कि ना। दस हजार डिवाइड बाई ढाई, तो चार चक्कर आ गए, एक चक्कर का पचास रुपए ले लेता है, तो दो सौ रुपए के चक्कर हो जाएंगे मेरे पूरे साल में। ट्रक वाले का किराया है वो दो सौ रुपए ट्रक वाला पूरे साल में मेरे से ले लेगा। ओके सर, फिर मैंने बोला भाई annual carrying cost, annual carrying cost, अब सब बच्चे बताएंगे एनुअल carringcost. रुको मोहित, अभी जल्दबाजी नहीं। एनुअल carringcost, अब एक बात बताओ, मैं ट्रक में डाल के ढाई हजार किलो सामान लेके आऊंगा, फिर मैं इसको स्टोर में रखूंगा, तो जो मेरा स्टोर होगा, जो मेरा स्टोर होगा, ये मेरा स्टोर है, इसमें ढाई हजार किलो सामान होगा, और जैसे उसको फिर यूज करूंगा तो ये जीरो हो जाएगा। तो क्या आप मुझे बता सकते हो एवरेज स्टॉक कितना रहता है मेरे फैक्ट्री के अंदर? एवरेज स्टॉक, तो ये मेरा ओपनिंग, ये मेरा क्लोजिंग, तो बताओ बच्चों एवरेज स्टॉक कितना रहता है? ढाई हजार किलो, दूसरा जीरो, तो एवरेज स्टॉक कितना रह जाएगा? बारह सौ पचास किलो।
बारह सौ पचास किलो एवरेज। ओके सर, तो एक बात बताओ, अगर 1250 किलो एवरेज रहता है और एक यूनिट रखने का खर्चा कितना लगता है? देखो एक यूनिट रखने का खर्चा स्टोरेज में ये रहा, पॉइंट सोलह पैसे लग जाते हैं एक यूनिट को एक साल तक रखने के। तो ढाई दो बारह सौ पचास को कितना होगा, सोलह के हिसाब से बताओ जरा कितना होगा। बारह सौ पचास को सोलह से पॉइंट सोलह से मल्टीप्लाई कर दो, दो सौ आएगा। तो ये कैसे आया, तो मैं लिखूंगा देखो ये इसका डायरेक्ट फॉर्मूला कैसे बना दूंगा, दो हज़ार पाँच सौ किलो लेके आऊंगा, लेकिन इसका आधा वन बाई टू, इसका आधा opening plus closing divide by two, इसका आधा, और एक यूनिट को रखने का खर्चा है पॉइंट सोलह, तो वापस से कितना आ गया मेरा, दो सौ रुपये आ गया। इसी का नाम क्या हो जाएगा, total inventorycost per annum. पूरे साल में मेरे लग जाएंगे बीस हजार चार सौ रुपये का खर्चा पूरे साल में खरीदने का, प्लस सामान को लाने का, प्लस सामान को संभालने का, उसको स्टोरेज में रखने का, तीनों के तीनों खर्चों का जोड़ मेरा हो गया है बीस हजार चार सौ रुपये। क्या ये बातें समझ में आई क्या? दस हजार किलो पे नहीं लगेगा क्या? मोहित पूछ रहे हैं दस हजार किलो, अरे मोहित मेरे भाई संभालोगे कितना, पूरे साल में दस हजार किलो लेके आओगे, ठीक है, लेकिन तुम एक बार में लेके आए ढाई हजार, ये स्टोर में रखा, फिर इसको तुमने यूज कर लिया, फिर दोबारा से ढाई हजार लेके आए, उसको स्टोर में रखा, फिर उसको यूज कर लिया, फिर ढाई हजार लेके आए, फिर स्टोर में रखा, फिर यूज कर लिया, फिर ढाई हजार लाए, फिर स्टोर में रखा, फिर यूज किया। तो स्टोर में एवरेज कितना रहा, एक दिन तो ढाई हजार, फिर जीरो, फिर ढाई हजार, फिर जीरो, फिर ढाई हजार, फिर जीरो, फिर ढाई हजार, फिर जीरो। तो बताओ एवरेज यहाँ कितना रहा, बारह सौ पचास, यहाँ कितना रहा बारह सौ पचास, यहाँ कितना रहा बारह सौ पचास, यहाँ कितना बारह सौ पचास। तो हर दिन तुम्हारे पास बारह सौ पचास है, एक यूनिट को रखने का सोलह पैसे लगता है, तो पूरे साल में दो सौ रुपये ही तो लगेंगे। दस की दस हजार एक साथ थोड़ी ना लेके आओगे, ढाई ढाई हजार ही तो संभालोगे ना। ओके, तो हर दिन तुम्हारे पास में बारह सौ पचास क्वांटिटी ही रहेंगी। ओके सर, समझ में आई बात आपको? अब मैं एक छोटी सी ओरल बात पूछूंगा, सभी लोग बताएंगे मुझे, और नहीं तो बताएंगे तो गोली मार दूंगा मैं यहीं से। ध्यान से बताना मेरे को। हमको ये है हमारी कंपनी, ठीक है, ये हमारी कंपनी है, आजकल चल रहा है ना, ये हमारी कार है, तो ये हमारी कंपनी है।
कंपनी है, इस कंपनी को दस हजार किलो सामान पूरे साल में चाहिए और इसने डिसाइड किया है कि मार्केट से हम कितना सामान लेके आएंगे, ढाई हजार किलो सामान एक बार में लेके आएंगे, एक बार में लेके आएंगे। सारे बच्चे बताओ, अगर ये ढाई हजार ना लेके आए, ये पांच हजार किलो सामान एक बार में लेके आए, तो इनकी ऑर्डर कॉस्ट कम होगी कि ज्यादा होगी? बताओ। इनकी पूरे साल की ऑर्डर कॉस्ट, आने जाने का खर्चा पहले की तुलना में अगर पांच पांच हजार के चक्कर लगाएं तो ऑर्डर कॉस्ट कम हो जाएगी, मतलब दो सौ से कम आएगी कि ज्यादा आएगी? दिमाग लगा के बताओ। सर दो सौ से कम आएगी। क्यों कम आएगी? क्योंकि सर दो ही चक्कर मारेंगे, दो ही चक्कर मारेंगे, एक चक्कर का पचास तो सौ रुपए ही आएगी सर। ढाई ढाई हजार में चार राउंड बनते थे, पांच हजार लगाएंगे तो दो राउंड, सौ रुपए आएगी। लेकिन बच्चों बताओ, carringcost, सामान को रखने का खर्चा, carringcost जो होगा, सामान को रखने का खर्चा, carringcost होगा वो दो सौ से कम आएगा कि दो सौ से ज्यादा आएगा? तो बैठना सर। carringcost बताओ कितनी आएगी सर? carringcost पहले ढाई हजार संभालते थे तो इसका मतलब बारह सौ पचास संभालते थे, आधा, और अब पांच हजार संभालेंगे तो अब टोटल स्टॉक ढाई हजार रहेगा हमारा। तो carringcost पहले की तुलना में क्या आएगी? ज्यादा आएगी, ज्यादा आएगी, ज्यादा आएगी। तो मेरे को बताओ, हमको पांच हजार क्वांटिटी अगर लेके आते हैं तो एक खर्चा तो कम हो जाता है, लेकिन दूसरा खर्चा क्या हो जाता है? ज्यादा हो जाता है। लेकिन अगर eoq फॉर्मूले की बात हम मान लें, इस फॉर्मूले की बात मान लें, तो आने जाने का खर्चा भी दो सौ है और रखने का खर्चा भी दो सौ है। लेकिन अगर हम आने इसकी बात नहीं मानते हैं, पांच हजार क्वांटिटी लेके आते हैं ना, पांच हजार क्वांटिटी लेके आते हैं हम एक बार के अंदर, तो आने जाने का खर्चा तो सौ हो जाता है, लेकिन रखने का खर्चा डबल हो जाएगा, चार सौ रुपये हो जाएगा। तो हमने बोला यार पांच हजार नहीं लेके आएंगे फिर, क्योंकि इसमें पांच सौ रुपये का खर्चा आ रहा है दोनों, और इसमें दो सौ, दो सौ, चार सौ रुपये का ही खर्चा आ रहा है। तो eoq क्वांटिटी जो हमेशा रहेगी ना, उसी क्वांटिटी का हम ऑर्डर करेंगे, इसी को हम ऑर्डर साइज बोलेंगे, ऑर्डर साइज बोलेंगे। आई बात समझ में? तो उसके लिए ये कैलकुलेशन हमने लिख दी है। यहां तक हमारा कंसेप्ट पूरा हो जाता है, ठीक है। चलिए जनाब, अब एक छोटा सा नोट लिखेंगे और उस नोट की हेडिंग लिखेंगे सभी बच्चे, assumptions of EOQ formula. Heading लिखेंगे assumptions of Assumptions of EOQ formula. EOQ फॉर्मूले की कुछ अजम्पशंस हैं भाई, ये अजम्पशंस अगर मानोगे तो ही आप इस फॉर्मूले को प्रयोग कर पाओगे। पहला लिखो अजम्पशंस में, पहला पॉइंट लिखेंगे, लास्ट पॉइंट होगा ये इस, अ, कंसेप्ट का, फिर बाकी बातें खत्म हो जाएँगी। लिखना annual, annual requirement, annual requirement of raw material, raw material of organisation, organisation should be known in advance. ये फॉर्मूला तभी लग पाएगा भाई जब आपको पहले से ही जनवरी महीने में ही पता हो कि इस पूरे साल में कितनी क्वांटिटी हम रिक्वायर्ड है, कितनी क्वांटिटी हम कंज्यूम करने वाले हैं। B, if, if A is not given, if A, annual requirement को हम ए से डिनोट करते हैं, if A is not given in question then A equal to normal usage of organization, normal uses of organization multiply 12 month या फिर 52 वीक या फिर 365 दिन, 365 दिन। ठीक है, सी एग्जांपल में लिखेंगे order cost per order will be constant, जो जिसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि भैया ये जो ट्रक वाला है ये अगर पचास रुपया लेता है तो चाहे क्वांटिटी कम लाओ तो भी पचास ही लेगा, और अगर ट्रक वाले को, ट्रक वाला पचास रुपये ही लेगा चाहे क्वांटिटी ज़्यादा लाओ, कितनी भी क्वांटिटी लाओ ट्रक वाला आपसे पचास रुपया ही एक बार का लेगा तो लेगा। ये हमारी अजम्पशन है, हालाँकि ये अजम्पशन रियलिस्टिक नहीं है, लेकिन अगर ये क्वेश्चन करना चाहोगे तो, तो आपको ये अजम्पशन माननी पड़ेगी। ट्रक वाला पचास, जैसे इस एग्जांपल में पचास रुपए ले रहा था, तो चाहे एक बार में दस हजार डाल के लाओ ट्रक में तो भी पचास रुपए का ही ट्रांसपोर्ट का किराया लगेगा, चाहे आप थोड़ा थोड़ा करके लाओ तो भी पचास रुपया ही लगेगा। लेकिन एक्चुअल वर्ल्ड में ऐसा नहीं होता। एक्चुअल वर्ल्ड में अगर आपको कम सामान लेके आना तो छोटा ट्रक लेके जाते हो आप, आने जाने का खर्चा कम होता है। लेकिन हमारे यहाँ पे यही अजम्पशन को फॉलो करना आपको पड़ेगा। अजम्पशन है भाई, कोई इलाज नहीं है, अजम्पशन मानना ही पड़ेगा। Carrying cost will be calculated on average stock. और एवरेज स्टॉक कैसे निकालोगे? Opening plus closing divide by two, that is order size plus zero divide by two. E point लिखोगे, sometime carrying cost percentage is given, then apply such percentage, then multiply, then multiply such percentage with purchase price. EOQ formula assume that there is no discount on purchase price. There is no discount, there is no discount on purchase price. लो जी, आज यहीं तक लिखेंगे, कल हम इस चीज को समझेंगे, ठीक है। जल्दी जल्दी से लिखो, अब आपकी नेक्स्ट क्लास का समय हो गया है। यहां तक लिख लो, फिर कल इसको समझेंगे हम।